यह चैनल केवल मनुरंजन के उद्देश्य से कालपनिक कहानियाओं बनाता है हम बच्चों अंडर अठीन को सामगरी नहीं बनाते हैं 18 प्लस या उससे अधिकायू वर्ग के लोगों का देखने के लिए स्वागत है सुनिल अनीता से बहुत ही बुरा व्यवार करता था तबी अनीता मन में सोचती है इनको दो महीने से देख रही हूँ क्या हो गया इनको मुझसे हमेशा चिनला कर बात करते हैं चलो छोडो काम कभी तो प्रभाव पड़ सकता है अनीता मन को तसन्ली देते हुए खुच से कहती है तबी अनीता की देवरानी सेजल उसको अवाज देती है दीदी कहा गई आप थोड़ा किचन में रोटी सेख दीजिए तो मैं कुछ काम कर रही हूँ हाँ ठीक है सेजल अनीता वमुती भोली और सिंपल स्वभाव की महिला थी परन्तो सेजल अनीता की मिलकुल विपरित थी सेजल आज कल की मौडन जमाने की महिला थी तबी सेजल मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि तुम ज्यादा फोन यूज मत किया करो और अपनी फोटो सोशल मीडिया पर अपलोड मत किया करो तुम्हें मेरी बात समझ क्यों नहीं आती है क्या होता है तो आजकल की सभी महिना सोशल मीडिया पर बहुत ही जादा एक्टिव रहती है वे लोग तो सोफिया जैसे हरकते करके ला रहे हैं मैं तो सिर्फ फोटो ही अपलोड करती हूँ फोटोस भी अपलोड करना बंद कर दो तुम वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा सोशल मीडिया उन लोगों के लिए है जिनके पास टैलेंट हो तुम इन सबसे दूर ही रहो तुम्हें ये जितना अच्छा लगता है उतना खतरनाक भी है समझी तुम अब मैं चलता हूँ तुम्हारे चक्कर में आज ओफिस के लिए भी लेट हो गया अनूज के इतना समझाने के बावजुद भी सिंजन दिन बार फोन में ही गूसी रहती जब भी अनूज खाम करके घर वापस आता तो भी वाप फोन में ही लगी रहती धीरे धीरे अनूज ने भी उसे बोहना छोड़ दिया सब रोज की तरह चल रहा था देखते ही देखते दोजार चौविस का जन्वरी महा खतम हो गया और पत्यज़ गर्मी का मौसम आने लगा तब ही सुनिल अनीता मुझे ठंडी शर्वत चाहिए निबू मार के मैं जान रही हूँ कि दोपहर है भी और गर्मी भी लगबग आही गई है लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि मैं सुबा से उठी रहती हूँ दिन बर काम करती रहती हूँ दोपहर में बस दो घंटे का अराम करने का मौका मिलता है और उसमें भी आप मुझे छोड़ते नहीं है जाए रसोडे में देवरानी जी होगी वो अपने लिए बना रही होगी सर्वत तो आप एक ग्ला समने लिए भी बनवा लेना अब मैं सो रही हूँ तब ही सुनील कहता है क्या बात है? मुझे तो कुछ कहने का मौका ही नहीं दिया कोई बात नहीं बहु से ही बनवा लेता हूँ सुनील किचन की ओष चला जाता है जब वा किचन पहुशता है सेजन किचन में नहीं होती है क्या मुझे बहु के कमरे में जाना चाहिए? चला जाता हूँ एक ग्लास शर्बत की ही तो बात है वा सेजन की कमरे की तरफ आगे बढ़ता है जैसे ही कमरे में पहुशता है वह अपने कमरे में नहीं रहती है तभी उसे गुनगुनानी की आवाज सुनाई देती है वह आवाज बातरूम से आ रही थी सुनिल बातरूम की और आगे बढ़ता है उसके बाद जो वो देखता है बिलकुल पागल सा हो जाता है सेजल नहा रही होती है सुनिल चुपके से सेजल को नहाते देखते रहता है और स्टैचू की तरह खड़ा रहता है जैसे ही सेजल नहा कर कपड़े पहन कर बाहर आने को होती है सुनिल वहाँ से भाव जाता है वहाँ सीधे अपने कमरे में जाता है और बैटकर लंबी सांस लेता है अब सुनिल सेजल के लिए पागल सा हो गया एक राज सुनिल छट में अकेले सिग्रिट पीते रहता है और खुद से बाते करते रहता है क्या लाजवाब फिगर है सेजल का? क्या दिखती है? कसम से हीरोईन से कम नहीं है और कहां? मेरी बीवी साला देख के ही पूरा माइन डिस्टर्ब हो जाता है अब मुझे कैसे भी करके सेजल को अपनी और आकरशित करना पड़ेगा गर्मी का दिन था तो जन्दी से कोई सोता नहीं था सब भीनर करके टीवी देख के टाइम पास करते रहते थोड़ी ही देर में सुनील भी हॉल में आ जाता है और सारा परिवार टीवी देख रहा होता है लेकिन सुनील अपने कमरी में जाकर सो जाता है तभी स्रीजल देदी, आज संडे है, क्योंना हम कहीं बाहर पिकनिक मनाने जाये गर्मी का मौसा में किसी पानी मने जग़ पर जाएंगे तो मजा ही आ जाएगा तबी अनीता कहती है बात तो सही कह रही हो लेकिन तुम्हारे जेड़ जी को ऐसे बाहर गूना पसंद नहीं है अब क्यों चिंता करती हो मैं हुना मैं उनको जाने के लिए मना लोगी अभी कहा है जेड़ जी बताईए मुझे तुम सच में उन्हें मना लोगी क्या हाँ दिदी अब सम मुझ पर छोड़ दीजी ठीक है कोशिस करने में क्या जाता है वो अभी कमरे में है मैं गमडे में पानी देखर आती हो सेजन सुनील को मनाने जाती है जेड़ जी आपसे इं दरफफ़ास करने आयेंगे क्या आप मेरे दरफ़ास पूरा करेंगे सुनील सबसे पहने तो सेजन को ऐसे गूरता है जैसे उसलिए सेजन को पहनी बार देखा हो क्या हुआ? ऐसी क्या देख रहे हैं आप मुझे? हाँ हाँ क्या बात है कहो जेर जी क्या जब पिकनिक जाना पसंद करेंगे हाँ हाँ क्यू नहीं कहा जाना है बताओ हैंक्यू सोम जेर जी चलिए तो फिर चलते हैं अनूज और सेजन अपनी कार से जाते हैं और सुनील अनीता अपनी कार से अनीता के मन में ये सवाल बहुंट टाइम से खटत रहा था सुनिये जी, आपको तो बाहर ऐसे घुमना पसंद नहीं है लेकिन आप सेजल के कहने पर मान कैसे गए? किसने कहा तुम्हें कि मुझे बाहर घुमना पसंद नहीं है मुझे तो गर्मियों के मौसम में बाहर ट्रैवल करना, पिकनिक में जाना, मजे करना बहुत पसंद है अच्छा ठीक है, अनीता मन वे इन्हें अचानक क्या हो गया? पहले तो इन्हें गुमना बिलकुल पसंद नहीं था कोई बात नहीं, अब गुमने का मन हो गया होगा चारो एक समुद्र की किनारे जाते हैं और खोल मजे करते हैं अनूज और सुनीन फुटबॉल खेलते हैं, सीजन और अनीता नजारी का खोल बहुं गोल कर मज़ा लेते हैं और आखिर में चारो नारियन पानी पीते हैं और घर की ओर निकल जाते हैं तब ही सेजन गेती है, आस तो बहुत मजाया, मैं बहुत ठक गई हूँ, मैं सोनी जा रही हूँ सब अपने अपनी कमरी में होते हैं, सुनील भी लेटा रहता है और वह जैसे ही आँग बन करता था, उसके सामने वही द्रिश से आता है, सेजन ना आते रहती है और सुनील छुपकर देखते रहता है, वह द्रिश से सुनील को न चैन से सुनी देता, न चैन से जागनी देता वा पूरा परिशान हो गया था वा रात को छुपके से सेजन और अनूज की कमरे में घुच जाता है और सेजन को छूणने लगता है सेजन और अनूज गैरी नीन में थे इसलिए उनको कुछ पता नहीं चला और वा छुपक चाप कमरे से बाहर आ गया तभी सेजन मन में कहती है अच्छा तो ये बात है जेड जी को मुझसे अट्रेक्शन हो गया है और उनको नगराए कि मुझे कुछ नहीं पता गर भी और बढ़ते ही गया और एक दिवी इंसान को दो से चार बन नहाना ही पड़ता था ऐसे ही इंते ही सेजन अपने बातरूम में नहा रही होती है तभी उससे एहसास होता है कि कोई उसकी और आ रहा है तभी सेजन अच्छा तो अब आप मेरे बातरूम तक पहुँच गए अंदर आ जाईए जेड जी सेजन में आ गया हूँ तुम जल्दी नहा कर बाहर निकलो आज बहुत ज्यादा गर्मी है मुझे भी नहाना है हाँ भी इस नड़दूमें भी तुरन तंदर आईए ठीक है मैं उतने से जूस पी कर आता हूँ अनुच कमरे से बाहर चला जाता है तभी सेजन क्यों आपको मुझसे क्या चाहिए कि आप मेरे बातरूम तब पहुँच गए मुझे तुम्हारे होटनेस ने पागल कर दिया है जबसे मैंने तुम्हें नहाते देखा है ओ ये बात है तो क्या आप मेरे साथ नहाना चाहोगे सुनिल का मानो कोई सपना पुरा हो गया हो दोनों जेड बहुँ एक ही टपन नहाते हैं और प्यान भरी बाते करते हैं सेजन सुनिल को बड़े ये सावधानी से बाहर निकालती है दिन बित्य गया अब दोनों जेड बहुँ बस एक साथ नहाने का मौका ढूनते रहते हैं अब वो दोपहर साथ में ही बिताते थे अनुच ऑफिस में रहता और अनीता को नींद की गोली देकर सुला दिया जाता था फिर दोनों दोपहर में गर्मी का मज़ा लेते थे एक दिन अनीता की तब्यत अचानक खराब हो जाती है उसने घर में किसी को कुछ नहीं कहा परिसान हो जाएंगी करके और वा अकेले ही डॉक्टर के पास चले गई ट्रेट्मिन करने से पता चला अनीता जी आपको इतनी ज्यादा नींद की गोली नहीं लेनी चाहिए इससे आपको हार्ट अटैक आने की भी संभावना हो सकती है आपकी जान भी जा सकती है इसमें पर मैं तो नींद की गोली नहीं गेती हूँ क्या आप मुझे बता सकती है कि यह गोली मैंने कब और किस टेंड लिया है आपने यह गोली पिछले पांच दिनों तक लगातार दोपहर में लिया है यही एक तीस से दो के बीच अच्छा धन्यवाद डॉक्टर साब तभी अनीता मन में सोचती है डेर से दो के बीच तो मुझे सेजन सरबत देती है और पिछले पांच दिनों से वही मुझे सरबत दे रही है तो क्या सेजन ही पोसक से जिसने मुझे नींद की गोली ती लेकिन सेजन ऐसा क्यों करेगी मुझे पता करना ही होगा आखिर चन क्या रहा है रात हो जाती है सब के सब सोई रहते हैं तभी अनीता चुपके से उठकर किचन में चेप करने जाती है तो उसे वहाँ नींद की गोली का छोटा सा डिंपा गुनता है जिसमें पुरी नींद की गोली भरी हुई थी तभी अनीता सोचती है आखिर सेजन ऐसा क्यों कर रही है मुझे वो नींद की गोली क्यों दे रही है कल दोपहर मैं पता नगा कर रहोंगी आज तो कैसे भी करके पता नगाना है मुझे देखते ही देखते कड़ाके की धूर पा जाती है और सेजन अनीते की कमरी में सर्वत देने पहुंच जाती है देदी क्या बातरूम में हो? हाँ मैं नहा रही हो तुम सर्वत रग तो सेजन में पीनोंगी ठीक है देदी, सेजन अपने कमरी में चली जाती है और उसके पीछे-पीछे सुनी भी उसके कमरे में चला जाता है अनीता उस सर्बत को नहीं पीती है और सेजन के कमरे की ओर बढ़ जाती है वहाँ सेजन के कमरी में जब जाती है तब वहाँ नहीं होती है तब ही उसे बादरूम में खुस फुसाने की आवाज आती है जब वहाँ नस्देग जाकर देखती है तो वहाँ हैरान हो जाती है अपने पती और अपनी देवरानी को एक साथ नहाता दे वहाँ वहाँ से दोड़ते हुए भागती है उसे बहुत पुरा लगता है वाप ने देवर को सारी सच्चाई बता देती है उसका देवर तुनन गर पहुच जाता है तबी अनीता कहती है चैनले देवर जी देखिए कैसे दोनों बेशर्म की तरह एक साथ नहा रहे हैं अनूज और अनीता कमरे में जाते हैं फिर वातरों की तरह जाते हैं दोनों वातरों में घुच जाते हैं अनीता और अनूज को देख कर दोनों जीडवाओं कर डर से मूर लालो जाता है तबी अनूज कहता है तुम दोनों को ये सब करते हुए शर्म नहीं आई सेजल मानता हूँ मैं कि तुम नए जमाने की औरत हो लेकिन अपनी मर्यादा भूल जाना ये कौन सा संसकार है और भाईया, आप, अरे मैं तुमको भाईया बोल ही क्यों रहा हूँ अब आपने भाईया शब्द खो दिया है इतनी बेशर्मी भरी पड़ी है आपके अंदर इतने गिरे हुए इंसान हो आप कम से कम भाभी को तो याद कर लेते ये सब करने से पहले तबी सुनिल कहता है अनीता मुझे माफ कर दो मुझसे गलती हो गई और अपना मरियादा और संसकार कभी न बोली क्योंकि कुछ गलतिया ऐसी हो जाती है कि माफी भी मिन्ना असंभव हो जाता है ऐसे ये रोमेंटिक मुरा इस्टोरी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और विल आइकन को प्रेस करिए कहानी टैसा लगा कॉमेंट करके आप हमें जरूर बताए और लाइक करना ना भोले